Welcome to next exam. आज है 18 अगस्त 2022 और 18 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पारसी नववर्ष कब मनाया गया है? तो अभी 17 अगस्त को पारसी नववर्ष मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये जो पारसी नववर्ष होता है इसे नव रोज के नाम से जाना जाता है। नव मतलब नया, रोज मतलब दिन। तो पारसी नववर्ष नव रोज अभी 17 अगस्त को मनाया गया है। अच्छा, ये पारसी नववर्ष मनाया क्यों जाता है? तो फारस के राजा थे जमशेद, इनकी याद में ये पारसी नववर्ष मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने 17 अगस्त को ही अपना सिंहासन ग्रहण किया था और इसी दिन से पारसी नववर्ष की शुरुआत हुई थी। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 16 अगस्त को वेलिंगटन बैटल डे मनाया गया। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, विश्व हाथी दिवस और विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। हाथी, विश्व हाथी दिवस, इस पर मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था कि इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू हुआ और इंडिया में प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू हुआ। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस ये 12 अगस्त को मनाया जाता है और राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर 12 जनवरी को मनाया जाता है। अच्छा, 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस और वर्ल्ड लायन डे मनाया गया। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया गया। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया गया। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस और राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया गया। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। पिंगली वेंकैया ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का प्रारंभिक डिजाइन तैयार किया था। 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो।
और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विलियम रूटो ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो अभी केन्या के राष्ट्रपति का चुनाव विलियम रूटो ने जीता। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये हैं विलियम रूटो और इन्होंने ही अभी केन्या के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। अच्छा, केन्या, तो ये है मैप में केन्या। केन्या की कैपिटल क्या है? नैरोबी। केन्या की करेंसी क्या है? केन्याई शिलिंग। और केन्या के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? You Kenyatta. अब नए प्रेसिडेंट का चुनाव विलियम रूटो ने जीत लिया है। अच्छा, अभी जेम्स मारे पपुआ न्यू गिनी के नए प्रधानमंत्री बने। वजराम बेगज ये अल्बानिया के नए राष्ट्रपति बने। शेख मोहम्मद सबा अल सलेम ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने हैं। यायर लैपिड ये इजराइल के नए प्रधानमंत्री बने हैं। गुस्टावो पेट्रो इन्होंने अभी कोलंबिया के राष्ट्रपति का चुनाव जीता। जोस रामोस होटा ये ईस्ट तिमूर के नए राष्ट्रपति बने हैं। एंथनी अल्बनीज ये ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। एलिजाबेथ वोर्ने ये फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। मार्कोस जूनियर ने अभी फिलीपींस के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। अच्छा, रोड्रिगो चाप्स ये कोस्टारिका के राष्ट्रपति चुने गए। यून सुक योल ये साउथ कोरिया के तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति बने हैं। रॉबर्ट गोलोब ये स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री चुने गए। और पैट्रिक अची ये आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अभी ये रिसेंट प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट बने हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने make India number one mission शुरू किया है? तो ये दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने make India number one mission शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, make India number one mission ये दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम से शुरू किया गया और इसमें स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि और रोजगार पर ध्यान दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत थाईलैंड संयुक्त आयोग की नौवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो भारत थाईलैंड संयुक्त आयोग की नौवीं बैठक अभी बैंकॉक में आयोजित हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब थाईलैंड, तो ये है मैप में थाईलैंड। थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। थाईलैंड की करेंसी क्या है? थाई बहत। और थाईलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? प्रयुत चान ओचा। कौन है? प्रयुत चान ओचा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मास्टर कार्ड ने कितने बैडमिंटन खिलाड़ियों को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया है? तो अभी मास्टर कार्ड ने भारत में चार बैडमिंटन खिलाड़ियों को अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये चार बैडमिंटन खिलाड़ी कौन से हैं? लक्ष्य सेन, किदाम्बी श्रीकांत, सात्विक साईराज, रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी। इन चार बैडमिंटन खिलाड़ियों को मास्टर कार्ड ने भारत में अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया कहाँ विकसित हुआ है? तो ये अभी हैदराबाद में विकसित हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। हैदराबाद के शोधकर्ताओं ने भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुल्तान अजलान शाह कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो सुल्तान अजलान शाह कप इसका आयोजन अभी मलेशिया में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मलेशिया, तो ये है मैप में मलेशिया। मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। मलेशिया की करेंसी क्या है? मलेशियन रिंगिट। और मलेशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? इस्माइल साबरी याकूब। कौन है? इस्माइल साबरी याकूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। इन्होंने अभी राजस्थान के जोधपुर में प्रसिद्ध मारवाड़ी योद्धा वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, वीर दुर्गादास राठौर की अभी तीन सौ पिचासीवीं जयंती मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में I F F M 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसने जीता है? तो अभी I F F M यानी कि Indian film festival of Melbourne, इसमें अभी सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब रणवीर सिंह ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी बनी है? 83। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर केविन ओब्रायन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो केविन ओब्रायन ये आयरलैंड के क्रिकेटर हैं और अभी इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं केविन ओब्रायन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा की है? तो अभी कर्नाटक ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी गाय गोद लेने के लिए पुण्यकोटि दत्तू योजना ये कर्नाटक में शुरू होने वाली है। स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ अभी कर्नाटक में हुआ। भारत का अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक बेंगलुरु में शुरू हुआ और नीति आयोग के इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में कर्नाटक टॉप पर रहा। अच्छा, कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। कर्नाटक में दो डांस फेमस हैं, यक्षगढ़ और डोलू कुनीता। कर्नाटक में एक गांव है मट्टूर, ये पूरे देश में अभी इकलौता ऐसा गांव है जहां बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत का पहला मैत्री स्टार्टअप किसने लॉन्च किया है? तो ये रतन टाटा जी ने लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसमें पीढ़ीगत दोस्ती को बढ़ावा दिया जाएगा। तो ये वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत का पहला मैत्री स्टार्टअप है जिसे रतन टाटा जी ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में व्लादिमीर पुतिन की जीवनी Putin his life and times किसके द्वारा लिखी गई? तो ये अभी फिलिप शॉर्ट ने लिखी है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये है फिलिप शॉर्ट के द्वारा लिखित रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की जीवनी Putin his life and times. Next question है, हाल ही में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र का संचालन कहां शुरू हुआ है? तो ये पंजाब के संगरूर में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पंजाब के संगरूर जिले में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र का संचालन शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल किस राज्य ने शुरू की है? तो ये उत्तराखंड ने शुरू की है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। स्कूल में बच्चों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करने के लिए स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल अभी उत्तराखंड में शुरू हुई। अब उत्तराखंड तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अच्छा, अभी ऋषभ पंत को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। उत्तराखंड सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया है। भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान उत्तराखंड के रानीखेत में स्थापित किया गया। उत्तराखंड में ऑपरेशन मुक्ति अभियान फिर से शुरू किया गया। मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना ये अभी उत्तराखंड में शुरू हुई है। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। सबसे पुराना है इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क भी है। उत्तराखंड में फूलदेई त्यौहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी भी उत्तराखंड में है। हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। इतना आपको उत्तराखंड के बारे में याद रखना है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग 2022 किस शहर में आयोजित की जाएगी? तो ये अभी नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.